चल रही है modi जी के कारण कुछ करने लायक बचे नहीं है। आप संसद में लोग बोलते हैं माइक ऑफ़ कर देते हो। अब देखिए अपनी असफलताओं को छुपाने के लिए अब देश में कोरोना आने लग गया। ये लोग कहीं मीटिंग करें तो कोई दिक्कत नहीं। संसद भवन में गए, मास्क लगा हुआ था। बाहर आकर जब पीयूष गोयल जी स्टूडेंटों से मिल रहे हैं तो मास्क ही नहीं है किसी के। क्या है ये? क्या आपने देश को बिल्कुल पूर्ण रूप से मूर्ख समझ रखा है? यही भाजपा के लोग, यही टुकड़े टुकड़े गैंग, हिंदू सभा के लोग, आरएसएस के लोग। देश की जनता के साथ modi जी ने विश्वासघात किया है। 2024 में ही नहीं रहेंगे, पठान ने कह दिया है। खून खोलता है मेरा जब भगवा धारण करके साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने मालेगांव में बम ब्लास्ट किया। खून खोलता है मेरा जब आदित्यनाथ YOGI जी भगवा धारण करते हैं और मुसलमानों के घर गिराते हैं। दिखाया जाता है अंजना ओम सब क्या दिखा रही है डेली? पठान पठान पठान, क्या पठान मूवी में धर्म के नाम पर आप, धर्म के नाम पर हमारी भाभी को परेशान कर रहे हैं दीपिका पादुकोण को।
गलत किया ना भगवा पहना। देश की जीडीपी बढ़ रही है, अर्थव्यवस्था पूरी दुनिया में पाँचवें नंबर पर पहुँच चुकी है और बेरोज़गारी भी कम हो गई, महंगाई भी कम हो गई है। लेकिन कुछ लोग आज भी modi सरकार को लेकर नाराज़ हैं, उनके ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं और हमारे साथ भी एक ऐसे ही शख्सियत हैं। क्या नाम है आपका?
नितिन सेंगर
क्या करते हैं नितिन जी आप?
जी, इस समय समाज सेवा चल रही है, modi जी के कारण कुछ करने लायक बचे नहीं है।
क्या बात कर रहे हैं साहब?
क्या बात, सही बात कह दो तो क्या बात कर रहे हैं? सही कह रहा है भाई, पढ़े लिखे लोग पकौड़ा तलने पे लगा दिए modi जी ने, और जो बेचारे रहे बचे वो अपनी अंधभक्ति में पठान का विरोध करो, हैं, हिंदुत्व के नाम पर बगला दिए। बेरोजगारी का फायदा इस तरह से भारतीय जनता पार्टी उठा रही है। कहाँ कह रहे हो कि नहीं भ्रमित कर रहे हो? जीडीपी किस आंकड़े से आपकी होगी पाँचवें नंबर पे? क्या आधार है आपके पास जो आप अपनी जीटी जीडीपी मेंटेन कर रहे हैं? सारे उद्योग तो उद्योगपति चला रहे हैं, भारत के पास है क्या? कहाँ से आ रही है? आप अरे बातों से होता है क्या?
भारत मजबूत हो चुका है भाई।
आप क्यों गुमराह कर रहे हैं? मैं ये जानना चाहता हूँ, भारत सरकार देश के सामने ये आधार तथ्य सहित रखे कि हमारी जीडीपी बढ़ने का ये आधार है।
हम्म
आप संसद में लोग बोलते हैं माइक ऑफ कर देते हो, विपक्ष जो आप क्यों राहुल गांधी जी बोलते हैं सबके सामने झूठ बोल रहे हैं क्या?
किसका माइक ऑफ हो गया?
आप संसद में विपक्ष को बोलने नहीं देते, बाहर आपके ये अंधभक्त माहौल इस प्रकार का क्रिएट करते हैं कि संसद में जो विपक्ष के साथ बर्ताव हो रहा है उस पर देश चिंतन नहीं कर पा रहा। विपक्ष क्या है? विपक्ष कोई देश विरोधी थोड़ी है, विपक्ष हमारी आवाज़ उठाता है।
राहुल गांधी देश विरोधी हैं, BJP कह रही है।
BJP तो कुछ भी कह सकती है, देश की नीलामी कर रहे हैं, देश विरोधी कौन है?
हम्म
उनने तो देश बसाया था, उनका बसाया वही तो बेच रहे हैं ये,
हम्म सत्तर साल में देश को तबाह कर दिया CONGRESS ने।
तभी ये बेच रहे हैं देश। अब क्या बेचा जा रहा है?
कौन बेच रहा है बताइए?
हम Ambani Adani को जो संपत्तियां कभी एयरपोर्ट दे देते हो, कभी गेल दे देते हो, कभी आप रेलवे दे देते हो, जो ये भारत की संपत्ति थी भाई, हम लोगों ने संघर्ष करके सत्तर साल में हाँ, इनकम टैक्स दे के देश को आज ये इतना पैसा दिया सरकार को कि उनने ये संपत्ति खड़ी करी, हमारी है।
संघर्ष किया फिर भी CONGRESS कहीं नहीं है, मुक्त हो रही है भारत से। अब
चश्मा उतारिए भाई साहब, आप चश्मा उतारिए। अब देखिए अपनी असफलताओं को छुपाने के लिए अब देश में कोरोना आने लग गया। ये लोग कहीं मीटिंग करें तो कोई दिक्कत नहीं, संसद भवन में गए मास्क लगा हुआ था, बाहर आकर जब पीयूष गोयल जी स्टूडेंटों से मिल रहे हैं तो मास्क ही नहीं है किसी के। क्या है ये? क्या आपने देश को बिल्कुल पूर्ण रूप से मूर्ख समझ रखा है? आप भी पत्रकार महोदय कह रहे हैं कि देश मजबूत हो गया है।
अब मीडिया पे सवाल खड़े कर रहे हैं आप,
आप मीडिया पर सवाल खड़े कर रहे हैं भाई, रवीश कुमार जी प्रमाण है, आप पे सवाल खड़े करने पड़ रहे हैं।
तो रवीश जी प्रमाण पत्र देंगे मीडिया को।
उन्हें इतना प्रताड़ित किया गया, किस तरह से एनडीटीवी को जबरन खरीदा गया, इसलिए कह रहा हूँ रवीश कुमार जी प्रमाण है कि सच बोलने वाले की जगह नहीं है देश में। आप लोग चाटुकर्ता ही कर रहे हैं, आपके चैनल पे क्या दिखाया जाता है? अंजना ओम कश्यप क्या दिखा रही है डेली? पठान पठान पठान, क्या पठान मूवी में धर्म के नाम पर आप, धर्म के नाम पर हमारी भाभी को परेशान कर रहे हैं दीपिका पादुकोण को।
गलत किया ना भगवा पहना,
एक राजपूत घराने की बेटी है, बहू है वो, ब्राह्मण घराने की बेटी है। कौन से हिंदू हैं ये?
भगवा को बदनाम किया आप लोगों ने।
कौन से हिंदू हैं? कौन से हिंदू हैं यार? भाई हमारी भाभी ने मॉडलिंग में, बॉलीवुड में वो मुकाम हासिल किया है जो कंगना रनावत जैसी आज जो चाटुकर्ता कर रही हैं, नहीं कर पाई, नहीं कर पाई। दीपिका पादुकोण हमारी भाभी जब जेएनयू में बेटियों को मारा था ना, इनने जो आज पठान मूवी का बहिष्कार कर रहे हैं, इन्हें हिंदू हिंदू सभा के हिंदू कौन है यार टुकड़े टुकड़े गैंग?
टुकड़े टुकड़े के साथ खड़ी थी दीपिका पादुकोण, टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ।
ये लोग जो देश में अराजकता फैला रहे हैं या वो लोग जो जो यही भाजपा के लोग, यही टुकड़े टुकड़े गैंग, हिंदू सभा के लोग, आरएसएस के लोग।
कौन लोग फैला रहे हैं?
यार कभी जेएनयू को सुनिए, कभी जेएनयू को टारगेट ये देशभक्त नहीं करते हैं।
अरे ये भाई देशभक्त हैं, ये देशभक्त हैं असली।
जो भारतीय जनता पार्टी का सच और इनकी विफलताएं, modi जी की असफलताएं देश के सामने लाता है, उसको टारगेट करते हैं ये लोग। जेएनयू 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 अध्यक्षता कर रहा है भारत जी ट्वेंटी की, तो इससे क्या हो गया?
जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है भारत,
बेरोजगारी खत्म हो गई। इससे क्या हो गया? क्या हो गया इससे? इससे आज जो देश की परिस्थितियां बदल गई। मजाक बना रखा है भारत ने अपना। अध्यक्षता करने से कोई मतलब बहुत बड़ा गौरवान्वित काम नहीं कर दिया। ऐसे तो शाहरुख खान पठान मूवी के इसमें प्रमोशन में दुनिया के पचास एक्टरों में शुमार हो गया। ये भी उतनी बड़ी उपलब्धि है बॉलीवुड के लिए जितनी बड़ी उपलब्धि राजनेताओं के लिए है कि modi जी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहे हैं। बताइए आप, भारत अगर मजबूत होता तो चाइना डोकलाम में हमारे सैनिकों को मार देता।
भारत मजबूत हो रहा है भाई।
RAJNATHSINGH रक्षा मंत्री जवाब नहीं दे पाते। एक राजनाथ है रक्षा मंत्री, एक मुलायम सिंह यादव थे रक्षा मंत्री।
सेना पे सवाल मत खड़े करिए आप।
सेना हमारी है, सेना देश की है, किसी के बाप की नहीं है। हमारी देश की सेना डोकलाम में उसके ऊपर अत्याचार होता है, तेईस से ज़्यादा लोग सैनिक मार दिए जाते हैं, हमें बताते ही नहीं जब तक राहुल गांधी जी बोलते नहीं हैं। अगर राहुल गांधी जी आज देश में ना होते, ना जाने क्या क्या आज हमारे सामने नहीं आता।
तब CONGRESS क्यों नहीं आ रही है?
कौन कब नहीं आ रही?
चौदह, उन्नीस।
कोई बात नहीं, राजनीति है। आज देश का नागरिक पंद्रह लाख लेना चाह रहा था, दो करोड़ रोजगार का लोगों ने सपना देखा था, शहरवासियों ने स्मार्ट सिटियों का सपना देखा था, किसान ने सोचा था कि हमारी स्वामीनाथन रिपोर्ट लग जाएगी, हमें फसल का मूल्य प्राप्त हो जाएगा। अब छः छः हज़ार रुपये कैसे आपके आटे पे टैक्स लगा के दे रहे हैं आपको, बेवकूफ़ बना रहे हैं आपको, आपके कड़ुए तेल पे पैसा बढ़ा के कितना इन्होंने टैक्स हमारे ऊपर थोप दिया है, और मुट्ठी भर किसान को छः हज़ार रुपये दे के समझते हैं हम देवता बन गए।
देश का सहयोग करिए, देश का सहयोग करिए।
ऐसे बेवकूफ़ बना रहे हैं। देश का सहयोग, देश का सहयोग, राम मंदिर बन रहा है, एहसान कर रहे हो राम मंदिर पे।
राम मंदिर बन रहा है,
अगर आज आप ही हो ना भाई साहब, कितने बार चंदा लिया और कितना चंदा राम मंदिर के नाम पर आरएसएस के पास पहुंचा है, पूरे देश के नागरिकों को ना पाँच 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 करोड़ रुपए मिलेंगे।
बहुत गंभीर आरोप लगा रहे हैं आप।
डेढ़ सौ उन्नीस सौ उन्नीस राजपूत है, अंजाम के लिए मत डराना।
आरएसएस पर बहुत गंभीर आरोप लगा रहे हैं, अंजाम भुगतना पड़ सकता है।
ये माफी मांगने वाले लोग हमें अंजाम दिखाओगे, हमें अंजाम बताओगे?
किसने माफी मांगा?
ये दो गाड़ी के जो माफी वीर है, ये राजपूत को मत धमकाना, बता दे रहे हैं हम आपको।
किसको कह रहे हैं माफी वीर?
ये मत सोचना कि RAJNATHSINGH पार्टी में है और ये नरेंद्र तोमर, इनसे राजपूताना नहीं है। राजपूताने की मान मर्यादाओं के लिए हमारी माताओं ने जौहर किया है और हमारे योद्धाओं ने हल्दी घाटी के युद्ध में वीर भूमि वीर गति को प्राप्ति की है। हम राजपूत हैं, छेड़ना मत, छेड़ना मत।
जातिवाद को बढ़ावा दे रहे हैं।
जातिवाद नहीं, जातिवाद देख के नहीं हमने बलिदान दिए, अपनी मातृभूमि के लिए बलिदान दिए। देश हमारा है और हमारा ही रहेगा। ये जो हमने देश चलाने के लिए दिया था ना, तो अपनी बपौती ना समझे। ये हमारी भूमि पर आज आप लोगों के मकान हैं, इस भूमि के मालिक हम हैं, ये सच्चाई है।
पचास साल रहेगी BJP अब।
पचास साल रहे चाहे सौ साल रहे, लोकतांत्रिक देश है, देश की जनता चुनती है, देश की जनता के साथ modi जी ने विश्वासघात किया है। 2024 में ही नहीं रहेंगे, पठान ने कह दिया है, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, वक्त बदलने वाला है।
पठान देखेंगे या गदर देखेंगे?
पठान भी देखेंगे, गदर भी देखेंगे।
भगवा का अपमान हुआ।
ये दृष्टिकोण आप बदलिए अपना। आप आप रंगों में भगवा और राजनीति इन चीज़ों को मत करिए। भगवा संतों के वस्त्र हैं, वस्त्र हैं, हम हिंदुओं के वस्त्र हैं, सनातन धर्म का मान सम्मान स्वाभिमान है भगवा से। इसे आप एक एंटरटेनमेंट करते हैं, बॉलीवुड हमें कुछ दिखाता है, कुछ सिखाता है, उस जगह पे आप भगवा को देख रहे हैं। भगवा को आप मठ में, भगवा को आप
आपका खून नहीं खौलता है, भगवा बदनाम हुआ, आपका खून नहीं खौलता है। एक संत ने कहा शाहरुख खान को जिंदा जला दूंगा, और आप किस तरह के हिंदू हैं मैं समझ नहीं पा रहा हूं।
खून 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 खोलता है मेरा जब भगवा धारण करके साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने मालेगांव में बम ब्लास्ट किया। खून खोलता है मेरा जब आदित्यनाथ YOGI जी भगवा धारण करते हैं और मुसलमानों के घर गिराते हैं। ये हमारा धर्म नहीं कहता कि मस्जिद गिरा के मस्जिद गिरा के मस्जिद गिरा के मंदिर बना दो, हमारा सनातन धर्म नहीं कहता।
अपराधियों के घर गिराते हैं।
ये कितनी गंदी राजनीति धर्म के नाम पर, हम सनातन धर्म के लोगों को, हम हिंदुओं को पूरे विश्व में बदनाम कर दिया आपने।
हम हिंदू मान मर्यादा परंपराओं सभ्यताओं के जानने मानने वाले लोग हैं, इनकी रक्षा करने वाले लोग हैं। हम हिंदू बेटियों की इज्जत बचाने वाले लोग हैं। आप भगवा धारण करके बेटियों के बलात्कार करते हैं।
कौन कर रहा भाई?
बाबा रामदेव कहता है हमें नग्न महिलाएं अच्छी लगती हैं, आप नहीं सवाल पूछेंगे, इनविटेशन दे रहा है यार। इतना बड़ा आदमी बाबा रामदेव कोई छोटी मोटी हस्ती है? बताओ, मंच पर बैठ के इज्जतदार लोगों के साथ कहता है हमें महिला नग्न अच्छी लगती है, इन्विटेशन दे रहा है यार, इन्विटेशन दे रहा है।
आप बाबा पे आरोप मत लगाइए।
बाबा की बात कह रहा हूँ, मीडिया में बोला नहीं बोला, क्या मतलब है? आप इसको आप इसको बाइकआउट कर देते, मतलब सोचते नहीं है। मंच पे खड़े होकर प्रधानमंत्री modi जी बोले मुझे नग्न महिला अच्छी महिलाएं अच्छी लगती हैं, क्या मतलब होगा इसका? भाई बाबा रामदेव पे क्यों नहीं लगाते? बाबा रामदेव बड़ा आदमी है, देश को धोखा दिया उसने भगवा धारण करके। कह रहा था काला धन कहाँ है?
देश को मजबूत किया, व्यापार है, व्यापारी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं।
संत व्यापार करते हैं, बता तो रहे हमारे धर्म के साथ, सनातन धर्म के साथ खिलवाड़ तो ये लोग कर रहे हैं यार। अब आदित्यनाथ YOGI जी आप सीएम हो, ठीक है, हम कहते हैं आप जीवन भर जब तक जिंदा रहें सीएम बने रहें, भगवा का अपमान क्यों कर रहे हैं? अगर इस तरह से भगवा धारण भगवा धारण करके YOGI YOGI शासन नहीं करते।
तो मुख्यमंत्री YOGI भी भगवा का अपमान कर रहे हैं।
जब हमारे देश, हमारी इस पृथ्वी पर कलयुग ने आगमन हुआ था तो हमारे जो धर्मराज थे युधिष्ठिर, वो वनवास को चले गए थे अपना शासन त्याग के। जब संन्यास लेते हैं, ठीक है, जब YOGI बनते हैं, जब सन्यासी बनते हैं तो घर और इन सब चीज़ों को त्यागना पड़ता है। आदित्यनाथ YOGI जी ने भगवा धारण करके खुद को YOGI के रूप में स्थापित करके धर्म के नाम पर वोट लिया और किस तरह से आज शासन कर रहे हैं। अगर ऐसे अगर YOGI और सन्यासी शासन करते तो राम को राजा बनने की ज़रूरत नहीं थी।
यूपी में राम राज्य है भाई,
यूपी में गुंडा राज है। पहले गुंडागर्दी आम नागरिक करते थे, छोटे मोटे टुचमुटिए गैंग हुआ करते थे। आज कप्तान, डीएम ये गुंडागर्दी कर रहे हैं, पुलिस वाले गुंडागर्दी कर रहे हैं। कभी अखिलेश यादव को नहीं जाने देते, आज इज्जतदार लोगों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। कभी उद्योगपतियों को पकड़ के जेल में डाल देते हैं, वसूली करते हैं पैसों की। आज हमारे रक्षक भक्षक बन चुके हैं। आप जाने क्या बात कर रहे हैं।
देश सुरक्षित हाथों में है, मजबूत प्रधानमंत्री मिला है, गर्व कीजिए।
लगा था हमको भी कि देश में प्रधानमंत्री जी आए हैं तो कुछ लाएंगे, लेकिन वो सब धोखा निकला। आज देश षड्यंत्रकारियों के हाथ में है, जो देश को गुमराह करते हैं, केवल देश से झूठ बोलते हैं केवल। कभी किसान को आतंकवादी कहते हैं, कभी नौजवानों को टुकड़े टुकड़े गैंग कहते हैं, शिक्षा को मिटा देना चाहते हैं, आम नागरिक की आवाज़ को दबाते हैं। हम आंदोलन नहीं कर सकते इस आज़ाद भारत में।
कर तो रहे हैं भाई।
कहाँ कर रहे हैं? किसान जब आंदोलन कर रहे थे क्या कह रहे थे? मजदूर जब आंदोलन करते हैं तो क्या होते हैं? अभी विश्वविद्यालय में किस तरीके से स्टूडेंटों को मारा गया आपने दिखाया, लोहे की रोडों से मारा गया। अभी चार दिन पहले की इलाहाबाद की बात है शायद, है, भूल गए क्या? आज क्या है, सुरक्षित हाथों में देश है या ऐसे लोगों के हाथों में देश है जो नागरिकों के ऊपर अत्याचार कर रहे हैं हिंदुत्व के नाम पर, धर्म के नाम पर? ये वास्तविकता कौन लाएगा देश के सामने? देश की पीड़ा कौन रखेगा?
मीडिया।
आप तो दलाली कर रहे हैं बॉस। आपके अंजना ओम कश्यप रोज टीवी पे बैठाल के दलालों को हिंदू मुसलमान कर रही है।
बताइए, शर्म शर्म की बात है, शर्म की बात है।
सच्ची पत्रकार अंजना ओम कश्यप, सच्ची पत्रकार अंजना ओम कश्यप।
सर, अंजना ओम कश्यप, रूबिका लियाकत, रजत शर्मा, अमीश देवगन और वो डीएनए वाला सुधीर चौधरी, ये वो दलाल निकले देश के, जिनके कारण आज ये परिस्थितियां हैं। चौथा स्तंभ वो मजबूत स्तंभ है जो लोगों के न्याय के लिए लड़ता है। आज इन लोगों की दलाली के कारण आज हमारी सुप्रीम कोर्ट असहाय है, न्याय कर पाने में असमर्थ है। एक रुपए का जुर्माना प्रशांत भूषण पे केवल अपनी मर्यादाओं को बचाने के लिए, क्योंकि उनका कोई दोष नहीं था। उनने जो ट्वीट किया वो सच्चाई थी, सच्चाई थी। कैसे उनको अपराधी साबित कर दिया जाए? एक रुपए का जो जुर्माना है ये इतिहास में याद रखा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट किस तरह दबाव में था।
देखिए, बोलने की आज़ादी भी है देश में सबको।
बोलने की आज़ादी नहीं है। अगर बोलने की आज़ादी होती तो ममता बनर्जी ने शुभेंदु अधिकारी को चुनाव हराया था, उन्हें बेईमानी के तहत हारा घोषित किया गया। ममता बनर्जी सच बंगाल के सामने रखती नहीं रख पा रही हैं। तमाम बड़े-बड़े नेता आज सच नहीं बोल पा रहे हैं। संसद में विपक्ष को बोलने नहीं दिया जाता है। समझिए आप सच क्या है, कोई नहीं बोल पा रहा।
राहुल गांधी कोरोना फैला रहे हैं।
कौन कहता है ऐसा? राहुल गांधी वो नेता है।
स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया,
राहुल गांधी राहुल गांधी वो नेता है, जब कोरोना महामारी ने पूरे विश्व में आकार मचा रखा था तो भारत के सोए हुए प्रधानमंत्री को जगाने का काम राहुल गांधी ने किया था। भारत के प्रधानमंत्री वही काम बता रहा हूँ, अठारह घंटे जो प्रधानमंत्री काम करते हैं, जब मध्य प्रदेश की सरकार को गिरा रहे थे और अपनी सरकार बना रहे थे, तब राहुल गांधी जी कोरोना की चिंता कर रहे थे, प्रधानमंत्री को चेता रहे थे।
प्रधानमंत्री कभी नहीं सोते हैं, अठारह घंटे काम करते हैं।
प्रधानमंत्री जी जब यहाँ पे ट्रंप का स्वागत कर रहे थे, तब राहुल गांधी जी कोरोना के विषय में नरेंद्र मोदी जी को चेता रहे थे। नरेंद्र मोदी जी की असफलताएं आज देश को ले डूबी हैं। नरेंद्र मोदी जी की असफलताओं ने नरेंद्र मोदी जी की
BJP कह रही है, BJP कह रही है कि BHARAT JODO यात्रा रोक दीजिए। रोक नहीं रहे हैं आप लोग, हालात गंभीर होने वाले हैं।
BJP BJP BHARAT JODO YATRA को शुरू से ही टारगेट करती चली आ रही है। टारगेट करने में असफलता प्राप्त हो रही है, क्योंकि एक सच्चा आदमी सच के साथ चल रहा है। सच बोलने वाला कभी नहीं हारता।
सच क्या है?
सच राहुल गांधी ने जो बोला वो सच है। नोटबंदी से लेकर BHARAT JODO YATRA तक जब राहुल गांधी ने बोला, इसे देश की जनता से सच बोला। और हमारे देश के प्रधानमंत्री ने जब बोला, चाहे मन की बात में बोला, चाहे मंच पर खड़े होकर बोला, केवल और केवल देश के साथ झूठ बोला। ये फर्क है नरेंद्र मोदी में और राहुल गांधी जी में। BHARAT JODO YATRA के कारण आज राहुल गांधी जी से देश जुड़ रहा है। राहुल गांधी जी की वास्तविकता आज देश के सामने आ रही है। वो आज दुनिया के दुनिया के सर्वश्रेष्ठ लीडर की ओर बड़ी तेजी से अग्रसर हो रहे हैं और आने वाले 2024 में देश उन्हें प्रधानमंत्री बनाएगा, ऐसा मेरा मानना है।
CONGRESS मजबूत होगी, CONGRESS कमजोर होगी तो राहुल कैसे मजबूत होंगे?
CONGRESS ना कल कमजोर थी, ना CONGRESS आज कमजोर है, ना CONGRESS इस भारत में कभी भविष्य में कमजोर होगी। इस बात को सदैव याद रख लेना। वक्त का पहिया है, कभी तेजी से घूमता है, कभी स्लो घूमता है। आज नरेंद्र मोदी जी का वक्त है। नरेंद्र मोदी जी ने अपने वक्त में देश की नीलामी की। जब पंडित जवाहरलाल नेहरू का वक्त था, तब कांग्रेसियों का वक्त था, तब इस देश को बसाया गया, लोगों को रोजगार दिए गए, पेंशनें दी जा रही थी, नागरिकों का ख्याल रखा जा रहा था।
अरे CONGRESS अब डूबता जहाज है।
उनकी ऐसा आपका मानना है, ऐसा आपका मानना है, ऐसा कुछ कुछ जो बीमार मानसिकता के लोग हैं, मरे हुए लोग हैं, कोई बात नहीं, राजनीतिक स्वार्थी लोग हैं जो आज जो आज संघर्ष के वक्त में CONGRESS को छोड़ रहे हैं, ये कभी किसी के नहीं हो सकते।
कई नेता छोड़ छोड़ के जा रहे हैं CONGRESS. कौन?
जब संघर्ष करने का वक्त आया तो CONGRESS छोड़ गए, और जब बैठे बैठे सांसद बन रहे थे तो CONGRESS में आगे खड़े होकर कुर्ता पजामा पहन के चश्मा लगा के बता रहे थे, मैं माधवराव सिंधिया का लौंडा, ज्योतिराव सिंधिया है, है क्या हुआ? ऐसे लोगों को कभी वोट नहीं देना चाहिए, चाहे राजघराने से हो चाहे कहीं से भी हो।
फिर से रिपीट हो रही है एमपी राजस्थान में।
कोई बात नहीं, जनता है, हमारे लोकतांत्रिक अधिकार है, जनता चुनेगी, रिपीट होगी या अनरिपीट होगी या सुपड़ा साफ होगा वो तो वक्त तय करेगा। चुनाव ईमानदारी से हो जाना चाहिए। हमारे देश की जो ये संस्थाएं हैं जिनके ऊपर चुनाव आयोग जैसे, आज विपक्ष के लोगों की सुनता ही नहीं और बचाव करता है। अगर विपक्ष के लोग उन्हें वास्तविकता दिखाएं कि ईवीएम में ऐसा हो गया तो बचाव करते हैं। बताइए, रामपुर में वोट नहीं डालने दिए,
केजरीवाल ईवीएम से जीते।
केजरीवाल कैसे भी जीते हैं। आप रामपुर की जो वास्तविकता है, जब वो, वो बात आती है तो आप केजरीवाल ले आते हैं।
नहीं, एक बात बताइए, CONGRESS जब हारती है तो ईवीएम को दोष मरती है, जब जीतती है तो कुछ नहीं बोलती है।
CONGRESS पार्टी ने कब दिया? CONGRESS पार्टी,
हिमाचल में आप लोग जीते तो ईवीएम को दोष नहीं दिया।
राहुल गांधी जी का आज तक कोई बयान है ऐसा जो ने ईवीएम के खिलाफ बोला हो?
बार बार आप लोग ईवीएम को कोसते हैं,
राहुल गांधी जी ने बोला आज तक ईवीएम के खिलाफ है किसी के पास?
तो आपके नेता क्यों बोलते हैं?
भारतीय जनता पार्टी ने संसद में विरोध किया था कि ईवीएम में मतदान सुरक्षित नहीं है, स्वयं अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। आप बताइए,
तो अटल के अटल की आदर्शों आदर्शों पर नहीं चलती है BJP.
अटल बिहारी वाजपेयी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी BJP के वे नेता हैं जिनने दो से लेके आज नरेंद्र modi के शासन तक का सफ़र उनके द्वारा तैयार किया गया। ठीक है, इतने बड़े नेता ने जब विरोध किया तब लोगों ने उस समय विश्वास नहीं किया। आज देश के सामने अटल जी की वास्तविकता है।
विरोध के बाद CONGRESS की 10 साल सरकार थी,
दस साल थी अटल जी भी खुद प्रधानमंत्री, अटल बिहारी वाजपेयी जी भी प्रधानमंत्री रहे।
क्यों नहीं हटाया आप लोगों ने?
उस समय चुनाव ईमानदारी से हो रहे थे, चुनाव आयोग विपक्ष की हर बात का मान रखता था। देश में ईवीएम सड़कों पर नहीं पाए जाते थे जब तक मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे। जब से ये लोग प्रधानमंत्री बने, डेढ़ लाख जाने कितने लाखों ईवीएम चोरी हो गए, आज तक उनका पता नहीं। कहीं पे भी ईवीएम पाया जाता है।
भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, आपके आरोप बेबुनियाद हैं।
आप जो भी माने, सत्य कभी बेबुनियाद नहीं होता है। चुनाव आयोग निष्पक्ष चुनाव कराए, मध्य प्रदेश में रिजल्ट मिलेगा। आने वाले 2023 में नौ राज्यों में चुनाव है, पूरा रिजल्ट आएगा। अगर चुनाव आयोग देश में संविधान को बचाना चाहता है, इसी संविधान से चुनाव आयोग की गरिमा है, इसी संविधान से पुलिस वालों की गरिमा है, इसी संविधान से सेना की गरिमा है, इस संविधान से ही आप लोगों की गरिमा है। और संवैधानिक अधिकारों का कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से हनन हो रहा है। चुनाव ईमानदारी से कराइए, लोकतंत्र को जीवित रखिए। अभी नौ राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, परिणाम आपके सामने आ जाएंगे। आज modi जी जो कभी फेवरेट हुआ करते थे, ईवीएम से कराओ, ईमानदारी से कराओ।
फिर से ईवीएम से ही मतदान होगा।
हमें सिस्टम पर भरोसा है, हमें देश की न्यायपालिका पर भरोसा है। दुख जब होता है जब हमारा भरोसा टूटता है।
कैसे टूटा?
ऐसे टूटा, बिहार में चुनाव हुआ, बिहार में आप देखिए किस तरह से तेजस्वी के साथ किया गया, वहाँ पे बताया गया किस तरह से आजम खान चिल्लाते रहे, उत्तर प्रदेश में हुआ। अभी जब जिला पंचायत के चुनाव हुए, उन सभी चुनावों में समाजवादी पार्टी को बढ़त थी, कैसे आज उनके जिला पंचायत नहीं बन पाए? चुनाव आयोग को संज्ञान लेना चाहिए। और बार बार वो लोग गुहार लगाते हैं।
अब देश हिंदू राष्ट्र बनेगा।
हिंदू राष्ट्र राम थे राजा, उनने घोषित नहीं किया। तमाम क्षत्रियों ने इस देश में शासन किया है, उनने हिंदू राष्ट्र घोषित नहीं किया। हिंदू राष्ट्र की अफीम चटाकर देश को आज किन परिस्थितियों में ले आए हैं, ये हिंदुओं का देश है। पुनः उस जंजीर की ओर बढ़ रहा है जिस जंजीर से हमारे क्रांतिकारियों ने, महात्मा गांधी ने इस देश को आज़ाद कराया था। इन वास्तविकताओं पर भी नज़र डालना जरूरी है। हम हिंदू हैं, हमारे वीर सावरकर वो है, जब हमारे क्रांतिकारी अपना बलिदान दे रहे थे तो वो माफ़ी मांग रहा था और अंग्रेजों से लिखित करके आया, अपने आप को सरेंडर करके आया कि मैं आपका चाटुकार रहूंगा, आपका गुलाम रहूंगा।
वीर सावरकर को भूल गए आप।
ये बात देश का इतिहास सच है, कभी छुपता नहीं है।
गलत गलत इतिहास पढ़ा आपने।
अब ये लोग कहते हैं टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग, आपके भाजपा के लोग, ये आतंकवादी जो चोला पहने हैं भगवा, ये लोग कहते हैं गलत है।
टुकड़े टुकड़े गैंग कन्हैया के, कन्हैया की गैंग है।
कन्हैया कुमार वो पीएचडी करे हुए लड़का है जो भारतीय जनता पार्टी के किसी भी नेता के सामने खड़े होकर बात करने की आंख में आंख डाल के हिम्मत रखता है तथ्यों के साथ, हिंदू मुसलमान के नाम पे नहीं, ऊंच और नीच के नाम पर नहीं, तथ्यों के साथ। कोई भी भारतीय जनता पार्टी का लीडर हो, वो नौजवानों का लीडर है कन्हैया कुमार, पढ़ा लिखा लड़का है कन्हैया कुमार।
सारी गलती नेहरू की।
ओहो, आज भी दुर्भाग्य है इस देश में कि नरेंद्र modi जी की असफलताओं की गलती, आज नेहरू जी का निधन कब हो गया था। ऐसे विश्वगुरु बनेंगे, अपनी गलती को स्वीकार करना सीखो। नेहरू जी ने वो काम किए जो आज तक इतनी फैसिलिटी होने के बाद आप नहीं कर पा रहे, आपके नेता नहीं कर पा रहे, आपके गृह मंत्री RAJNATHSINGH, आपका आपका गृह मंत्री इस, तो ये इनने नहीं ला दिया फाइव जी, इनकी देन नहीं है फाइव जी।
अरे फाइव जी, फाइव जी आ गया भाई, डिजिटल इंडिया हो गया।
समझ में आई? जब ये थे नहीं ना तब शुरुआत कर दी थी राजीव गांधी जी ने, आज ये उसे ही फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। आपको समझना पड़ेगा, वास्तविकताओं से ध्यान मत हटाओ। फाइव जी, छः जी, नेहरू जी ने क्या किया, इनने क्या किया, तराजू में जब तोलोगे, देश बनाया, देश
नेहरू जी ने कश्मीर पाकिस्तान दिया, पीओके दे दिया, पीओके दे दिया पाकिस्तान को, अक्साई चीन, चीन को दे दिया।
हमने दे नहीं दिया, हमने जो भारत बचा पाए ना उस भारत को बचाया। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हुआ, हमारे पास कुछ नहीं था, इसी देश में हम गुलाम थे। नेहरू जी ने आज़ाद भारत का निर्माण किया। अक्साई चीन जोड़ रहे हैं आप। हमारे ऊपर बासठ में चाइना ने हमला किया था, हम हथियारों से मजबूत नहीं थे इसलिए हार गए, हमारी सेना का मनोबल नहीं टूटा था।
हमारी सेना ने पराजय नहीं मानी थी, हमारी सेना पर हथियार नहीं थे, सैंतालीस में आजाद हुआ थे।
प्रधानमंत्री कमजोर था, नेहरू कमजोर थे।
नेहरू वो शक्तिशाली प्रधानमंत्री थे जो चाइना से लड़ गए थे। आज तो रफेल भी है, अग्नि मिसाइलें भी हैं, तरह तरह की। डोकलाम में क्यों हमारी सेना के ऊपर हमला हो जाता है? हम क्यों हम हाथ जोड़े खड़े हैं? हम क्यों नहीं चाइना से बात कर रहे? हमारी ज़मीन पर चाइना कैसे बंकर बना के रह रहा है? आज प्रधानमंत्री modi जब CONGRESS का शासन था, सुनो सच सुनो, अरे यार तुम्हारी भी shambhu भाई की तरह आदत है।
अरे चीन को आंख लाल लाल आंख दिखा दी है PM ने।
जब इस देश में Singh is king, Manmohan Singh ji देश के प्रधानमंत्री थे, तो नरेंद्र modi छाती ठोक के चाइना को ललकारते थे। जब इस देश में सिंह is king यानी CONGRESS की सरकार थी, तो RAJNATHSINGH छाती ठोक के कहते थे दाऊद को लाएंगे। बोलो सरकार में, बोलो लाओ, दिखाओ आंख, दिखाओ आंख।
पाकिस्तान थर थर कांपता, टीवी नहीं देखते हैं आप।
क्यों देश को गुमराह कर रहे हो? क्या उखाड़ा पाकिस्तान का? बालाकोट में मेरे 45 जवानों को पाकिस्तान में रहने वाले आतंकवादी ने मारा कि नहीं मारा? और उसी आतंकवादी को अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में छोड़ के आए थे एनएसए अजीत डोभाल। आज डोभाल को कौन सी मजबूरी है जो दो कौड़ी के उस आतंकवादी को पकड़ के नहीं ला रहा? पठान की मूवी का विरोध क्यों कर रहे हो? वो तो मेरे देश का पठान है, पूरी दुनिया में देश को गौरवान्वित किया है, उसको पकड़ के लाओ ना आतंकवादी को।
मुसलमान कभी देश के नहीं हो सकते, अभी हिंदू राष्ट्र बनेगा।
ए, उसे उसे पकड़ के लाओ जिसने मेरे सेना को टारगेट किया।
शाहरुख खान ने गद्दारी की है देश से,
शाहरुख खान इस देश का वह कलाकार है जिसने देश को अभी दो जगह सम्मानित किया, एक तो फुटबॉल के वर्ल्ड कप में और एक अपने आप को खुद पचास कलाकारों में शुमार करके, जो उसकी अपनी उपलब्धि है।
तो भगवा पहना है ना, भगवा भगवाधारियों को अपमानित किया।
मेरी भाभी ने भगवा पहना, हिंदू है पहनेगी, पंडितानी पहनेगी, उखाड़ पा उखाड़ लो।
भारतीय संस्कृति को बदनाम करेंगे आप लोग।
चिल्लाते रहो, चिल्लाते रहो, संस्कृति हमसे ज़्यादा जानते हैं आप। जो भगवा पहन के बम फोड़े वो संस्कृति सिखाएगा हमें।
कौन फोड़ रहा है बम भाई?
साध्वी प्रज्ञा सिंह, साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने, साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने मालेगांव में क्या किया सब जानते हैं, और हेमंत करकरे ने उनकी चार्जशीट बनाई सब जानते हैं।
हिंदू कभी आतंकवादी नहीं हो सकता, हिंदू कभी आतंकवादी नहीं हो सकता।
और उसके बाद जब modi सरकार में एनआईए की टीम ने एनआईए कोर्ट में जाके क्लीन चिट देने के लिए उनके फाइल सामने रखी तो कोर्ट ने फेंक दी और हेमंत करकरे द्वारा बनाई गई फाइल उन्हें दिखाई कि इतने तथ्यों के आधार पर फाइल बना के गया हेमंत करकरे। समझ में आई नहीं अभी तक, बरी हो जाती। आतंकवादी आज संसद में है, सांसद बनाया टुकड़े टुकड़े गैंग ने, क्यों सच ना कहें?
एक सांसद आतंकवादी है,
अरे गृह मंत्री भी तो तड़ी पार है, अब कहने में डर लगता है लेकिन कहते हैं ना पॉजिटिव लोग आज भी, पॉजिटिव लोग आज भी जिंदा हैं।
देशद्रोही हैं आप, देशद्रोह हैं कर रहे हैं आप, देशद्रोही हैं आप।
जब अंग्रेजों के गुलाम थे तब सत्य बोलना पड़ता था, अंग्रेज भी उसे देशद्रोह कहते थे। आज भारत में वही परिस्थिति है कि सत्य बोलने वाले को देशद्रोही कहा जाता है।
आप सच्चे हिंदू हैं।
टीवी चैनल पर बैठकर देश के चौथे स्तंभ होकर दिन भर झूठ बोलते हो, देश में आग लगाते हो, मुझे देशद्रोही कह रहे हो, मुझे देशद्रोही कह रहे हो। ऐसे गांधी को भी ये देशद्रोही और गांधी को भी इसी तरह कटघरे में खड़ा करते हैं।
भगवा पर आपका खून नहीं खोलता है, भगवा पर खून नहीं खोलता आपका।
भगवा में खून क्यों नहीं खोलेगा? भगवा तो शान है हमारी, लेकिन इन राजनीति करने वालों ने जिस तरह से भगवा धारण करके आज हमारे धर्म को पूरे विश्व में बदनाम किया है, हमारे मठों पर कब्जा कर लिया है, आज इस भगवा के आड़ में संत नहीं है, इस बात को याद रख लेना। आज देखो मुझे शर्म आती है जब उज्जैन में बालकेश्वर धाम में बैठ के उन्हें कितना सम्मान दिया जाता है, क्या नाम है उनका भैया? वो जिंदा करने लगे हमारे हुओं को, क्या कहते हैं उससे? बालकेश्वर धाम में क्या नाम है उसका, नाम तो बता दो, कौन सा शास्त्री है वो, कौन सा देवता है?
धीरेन्द्र,
धीरेन्द्र। तुम्हारी जैसा शकल मैंने उनकी शकल दिखा दी उन्हें, ऐसा ही है वो संत है। अरे संजीवनी सतयुग में नहीं थी, बाप मेरे बात सुन ले।
अरे क्रिसमस के दिन उन्होंने 400 लोगों को घर वापसी कराया। आपने क्या किया हिंदू हिंदुओं के लिए, देश के लिए?
पूरे दिन पूरे दिन हमारे बागेश्वर धाम जो बालाजी महाराज का पवित्र धाम है उस पर बैठ के राजनीति करता है वो आदमी। कभी हमें धार्मिक ज्ञान नहीं देते, कभी कभी मैं वो बोल रहा हूँ जो वो डेली प्रवचनों में करते हैं, बुलडोजर को चलाने को वो बढ़ावा देते हैं अपने भक्तों में, हिंदुत्व के नाम पर राजनीति करते हैं, संतों के ये काम नहीं है।
एक संत पर आरोप मत लगाइए, पाप लगेगा।
जगत गुरु जगत जगत गुरु जगत गुरु कृपालु जी महाराज सच्चे गुरु थे।
सच्चे हिंदू हैं धीरेन्द्र शास्त्री, सच्चे हिंदू।
अगर किसी को मेरी बात से खेद पहुंच रहा हो तो वो जरा जगत गुरु कृपालु जी के प्रवचन सुन ले। कभी राजनीति हुई हो उसमें तो बताना। आज मठों में बैठ के हमारी संपत्तियों को लूट रहे हो, मठों की ज़मीन उद्योगपतियों को दे रहे हो, धर्म संसद में जाते हो वहाँ पे भी राजनीति करते हो, देश के राष्ट्रपिता को अपमानित करते हो। आप धर्मगुरु हैं, देश कब पहचानेगा? संत में और ढोंगी में क्या अंतर है?
modi जी राष्ट्रपिता हैं, modi जी
कौन? शर्म नहीं आती आपको? भारतीय हैं क्या आप? आप भारतीय हैं क्या आप?
आधुनिक भारत के राष्ट्रपिता, आधुनिक भारत के राष्ट्रपिता।
शर्म आ रही है कि आप इस तरह के निचले स्तर की बात करते हैं। एक झूठ बोलने वाला आदमी, अपनी पत्नी के साथ बेवफाई करने वाला आदमी,
व्यक्तिगत आरोप मत लगाइए प्रधानमंत्री पर।
तो फिर आप उनको राष्ट्रपिता मत कहिए। आप उनको, आपने अभी कहा आप इतनी बड़ी उपाधि नहीं दे सकते,
मैंने नहीं कहा, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री की पत्नी जी ने, अमृता फडणवीस जी ने कहा।
तो आप, मैं बता रहा हूं, जब वो इस तरह के गलत वाक्यों का अगर उपचार करेंगे तो जवाब भी सुनने की हिम्मत रखनी पड़ेगी आपको। धोखेबाज, षड्यंत्रकारी, झूठा आदमी कभी राष्ट्रपिता नहीं हो सकता। महात्मा गांधी जी को भारत के अतिरिक्त एक सौ से ज़्यादा देश उनकी आइडियोलॉजी को मानते हैं, उनका सम्मान करते हैं।
चलिए, तो बड़ी अच्छी बात कही इन्होंने। सोचना पड़ेगा कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी आज कितने प्रासंगिक हैं? क्या हम उनके आदर्शों पर चलते हैं या सिर्फ उन्हें हम इतिहास में ऐसे ही पढ़ते रहेंगे? क्योंकि कहा तो ये जा रहा है कि इतिहास को भी कहीं ना कहीं तोड़ा मरोड़ा गया है, फिर से इतिहास लिखने की तैयारी की जा रही है। कहा जा रहा है देश को हिंदू राष्ट्र बनाया जाएगा, पठान का विरोध किया जा रहा है, लेकिन बेरोजगारी, महंगाई पर कोई बात करने को तैयार नहीं है। आप देखते रहिए National Dastak, कमेंट ज़रूर करिएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।